हे जंकीज, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका हमारी एक और कमाल की वीडियो में। और आज oppo, Vivo, OnePlus, realme और iQOO, ये जितनी भी कंपनी है ये सभी के सभी सब ब्रांड हैं एक बड़ी कंपनी का जिसका नाम है bbk electronics। जी हाँ, बहुत सारे लोग इस बात पे कंफ्यूज होंगे कि xiaomi भी bbk electronics का ही हिस्सा है, लेकिन नहीं, xiaomi अलग है, bbk electronics अलग है। अगर मैं xiaomi की बात करूं तो वो बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाती है। मतलब हो सकता है एक दिन ऐसा आएगा कि वो अंडरवियर से लेके एरोप्लेन तक के पार्ट्स को भी बनाना शुरू कर देगी। लेकिन xiaomi का जो स्मार्टफोन डिपार्टमेंट है उसमें आते हैं MI, redmi और पोको। और ये जो दोनों बड़े चाइनीज प्लेयर हैं, इनका इतने सारे सब ब्रांड्स बनाने का मेन मकसद है कि वो हर प्राइस पॉइंट में अपने फोन को एडजस्ट कर सकें। दस हजार से लेके बीस हजार तक में अगर एक एक हजार का भी डिफरेंस है ना, तो उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिले और यही इनका मेन गोल है। लेकिन आज की वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे कि आखिर जो oppo और vivo फोन है वो अपने ही सब ब्रांड realme से इतना ज्यादा महंगा क्यों है, या फिर वो xiaomi की कंपनीज जो है MI, redmi या फिर जो पोको है इनसे इतना ज्यादा महंगा क्यों है, या फिर ये जो प्राइस डिफरेंस है इन स्मार्टफोन मार्केट में वो आखिर क्रिएट होता कैसे है। क्या oppo और vivo चाहती नहीं है कि वो लोग मतलब कम दाम में बेचें और ज्यादा फोन्स बेचें? तो खैर आज की वीडियो में हम इन्हीं सारे टॉपिक्स पर बात करेंगे, तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। वेल, अगर मैं बात करूं शुरुआत से तो सबसे पहले यहाँ पर हम सबको पता है नोकिया का राज था। उसके बाद जब एंड्रॉयड आया तो धीरे-धीरे सैमसंग ने अपना मार्केट शेयर कब्जाना शुरू कर लिया। लेकिन उसी टाइम पर जब धीरे-धीरे एंड्रॉयड फोन्स आ रहे थे तो धीरे-धीरे चाइनीज प्लेयर भी इंडिया में आने लगे और वहीं पर MI और oppo Vivo की एंट्री हुई। अब MI का सीन क्या था, वो पूरा ऑनलाइन में खेल रहे थे, लेकिन जो oppo और vivo थे उन्होंने अपना बहुत ही ज्यादा पैसा, मतलब बहुत ही ज्यादा पैसा उन्होंने लगाया अपनी एडवर्टाइजमेंट करने में और अपनी होर्डिंग्स लगाने में। मतलब कुल मिलाकर सारा का सारा जो मेजोरिटी ऑफ पैसा था उनका वो उन्होंने लगाया मार्केटिंग डिपार्टमेंट में। और अगर मैं उनके पर्सपेक्टिव से देखूं तो उन्हें दो चीज लगी होगी, या तो उनका प्योर मकसद ये रहा होगा कि जितने भी नए फोन्स आएंगे वो लोग ऑनलाइन मार्केट को टारगेट करेंगे, क्यों ना हम ऑफलाइन को टारगेट करें। या फिर दूसरा ये भी ऑप्शन हो सकता है कि वो लोग ये सोच रहे होंगे कि यार ऑनलाइन जो मार्केट है वो इंडिया में इतना ज्यादा बढ़ेगा नहीं क्योंकि लोग ऑनलाइन पर भरोसा करेंगे नहीं, तो हम क्या करते हैं, हम ऑफलाइन मार्केट को अपना टारगेट बनाते हैं। तो ये दो मेन रीजन हो सकते हैं oppo और vivo ने ऑनलाइन मार्केट की जगह ऑफलाइन मार्केट को अपना टारगेट चुना। तो अब यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया, उन्होंने आमिर खान हो गया, दीपिका पादुकोण हो गए, जितने भी बड़े सेलिब्रिटीज थे उनसे अपने जो फोन्स की एडवर्टाइजमेंट करवाई, बहुत सारी चीजों को स्पॉन्सर किया। दुनिया भर के शोज है उसमें oppo Vivo आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ तक कि जो स्टार्टिंग में आईपीएल चलते थे, अभी भी जो मतलब आईपीएल चलते हैं उसमें भी आपको oppo Vivo का ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, sponsored by Oppo, sponsored by Vivo, या फिर आपका जो इंडिया टीम थी उसको भी एक बार oppo ने स्पॉन्सर किया है। तो कुल मिलाकर bbk electronics ने अपने oppo और vivo के लिए बहुत ज़्यादा पैसा मार्केटिंग में खर्च करा इंडिया में। इवन वो लोग क्या करते थे जो आपके सेलर्स हो गए, जैसे मैं दुकानदार हूँ तो oppo या vivo मेरे पास आएँगे, वो बोलेंगे कि आप अगर हमारा फोन बेचते हो तो नंबर वन हम आपको उस पर प्रॉफिट मार्जिन जो है वो भी काफी ज्यादा देंगे। नंबर टू, अगर आप हमारा फोन बेचने के लिए तैयार होते हो तो हम आपकी इस दुकान को पूरी तरीके से रेनोवेट कर देंगे और इसका पूरा नक्शा ही बदल देंगे, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अब एक दुकानदार के लिए इससे अच्छी बात क्या हो सकती है? एक तो उसकी दुकान दिखने में अच्छी हो जाएगी, ऊपर से जो उसको फोन बेचने के बाद प्रॉफिट मिलेगा वो भी काफी ज्यादा मिलेगा बाकी फोन्स के मुकाबले। तो इस वजह से ऑफलाइन मार्केट में जो सेलर्स हैं वो लोग इस फोन को ज्यादा पुश करने लगे, और वैसे भी इन जनरल ये लोग ऑफलाइन मार्केट को ही टारगेट कर रहे थे। अब ऐसा होने के बाद, क्योंकि उस टाइम पर जब ये चीजें लॉन्च हुई थी तो वो बिल्कुल नया ट्रेंड था, नए चाइनीज फोन आ रहे थे, तो उस टाइम पर जो इंडियन मेंटेलिटी थी वो थी कि चाइना से जो फोन आ रहे हैं वो है चाइना का माल। तो अब चाइना का माल सुनने में पता चल रहा है ना क्या साउंड कर रहा है। तो oppo और vivo ने इस चाइना के माल को जो था ना, इस चीज को रीब्रांड कर दिया एक इंटरनेशनल ब्रांड में। अगर हम बाहर से एप्पल भी मंगाते हैं वो भी हम कह सकते हैं यूएस का माल है, ऐसे कह सकते हैं ना, लेकिन नहीं, उसको हम इंटरनेशनल ब्रांड कहते हैं। तो सेम चीज करी oppo और vivo ने, और बहुत सारे यूथ स्पेशली जो सेल्फीज वगैरह लेना बहुत ज्यादा पसंद कर रहे थे उन लोगों में oppo और vivo का क्रेज बढ़ने लगा। तो अब देखा जाए इतना सब कुछ करने के बाद भी oppo और vivo ने कुछ इतना ज्यादा खास मार्केट शेयर कैप्चर नहीं करा, तो इसीलिए bbk electronics को कुछ नया करना था और वहीं पर स्टार्ट हुई जर्नी oneplus की। स्टार्टिंग में अगर आपको पता हो oneplus वन ने क्या धमाल मचाया था, मतलब इतनी तगड़ी स्पेसिफिकेशंस जो सैमसंग अपने फ्लैगशिप फोन में देता था वही फ्लैगशिप के स्पेसिफिकेशन आपको oneplus के एक बजट सेगमेंट में देखने को मिलती थी। और oneplus फाइव तक हम oneplus को एज अ फ्लैगशिप किलर के नाम से जानते थे, मतलब जो फ्लैगशिप आ रहा है उसको ये पूरी तरह डिस्ट्रॉय कर देता था अपनी प्राइस की वजह से। तो ये तो हुई बात सारी कहानी की। अब बात करते हैं कि भैया oppo और vivo महंगा क्यों है। तो सबसे पहला रीजन तो मैंने आपको बता ही दिया, oppo और vivo ने अपना बहुत ज्यादा पैसा मार्केटिंग में खर्च करा है, और वो पैसा फिर रिकवर कहाँ से होगा? ऑब्वियसली जो कस्टमर्स हैं उन्हीं से। वो लोग मशीन तो बना नहीं रहे ना पैसा छापने की, तो जहां से वो लोग अब फोन के प्राइस में ही इस चीज को इंक्लूड करेंगे। तो एक रीजन तो ये हो गया। दूसरे अगर मैं रीजन की बात करूं तो oppo और vivo हमेशा से ही इनोवेशन के नाम पर काफी ज्यादा आगे रहे हैं। मतलब उनका जो आर एन डी डिपार्टमेंट है उसने बहुत सारी चीजें नई लेकर आई है स्मार्टफोन मार्केट में। जैसे फॉर एग्जाम्पल पहला जो सबसे बेजललेस फोन था, हालांकि वो 2014 में जो शार्क फोन आया था वो था, लेकिन उसकी बात हम छोड़ देते हैं। असल में जो फ्लैगशिप फोन रिकंसिडर होना शुरू हुए थे ना आप आगे जाके, वो हुआ था vivo के एपेक्स फोन से, जिसका बॉडी टू स्क्रीन रेशियो था 98%। और अगर मैं पिछले साल की बात करूं तो हमें पॉपअप ट्रेंड जो था वो देखने को मिला था। बहुत सारे फोन्स में हमें पॉपअप कैमरास देखने को मिल रहा था फ्रंट में, ताकि जो फ्रंट का लुक है वो हमें बिल्कुल क्लीन दिखाई दे, वहां पर कोई भी पंच होल ना हो, कोई भी नॉच ना हो। तो इस वजह से पॉपअप कैमरा हमें देखने को मिला था। उसकी भी स्टार्टिंग vivo ने vivo नेक्स्ट के साथ करी थी।
तो कुल मिलाकर मेरा कहने का मतलब ये है कि भले ही वो चीजें सक्सेसफुल हो या फिर ना हो, लेकिन उसको बनाने में टाइम जाता है, उसको बनाने में पैसा जाता है, रिसर्च और डेवलपमेंट जाती है, और ये रिसर्च और डेवलपमेंट का पैसा भी ऑब्वियसली कस्टमर से ही लिया जाता है। तो अब यहाँ पर हम वन प्लस की बात को बिल्कुल साइड में छोड़ देते हैं, आई क्यू की बात जो है उसको भी बिल्कुल साइड में छोड़ देते हैं। ये दोनों को मतलब ये दोनों एक तरह से लगभग सेम सेम से ब्रांड है। वन प्लस क्या है, था वो पहले फ्लैगशिप किलर, लेकिन धीरे धीरे वो खुद फ्लैगशिप की तरफ बढ़ता जा रहा है। और इवन जो उसके सीईओ हैं अभी के, उन्होंने ये अनाउंसमेंट कर दिया है कि वन प्लस के फोन्स किस में पीछे रहते हैं, मोस्टली कैमराज में। उसके कैमरा इतना ज्यादा अच्छे नहीं होते, लेकिन अब वो लोग बहुत ही ज्यादा इन्वेस्ट करने वाले हैं अपने कैमरा सिस्टम पर। तो आने वाले जो वन प्लस के फोन्स है उसमें आपको कैमरा बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। लेकिन मैं अभी इसको साइड में रखते हैं और वन प्लस और आई क्यू ये इसको हम किसी अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। बात करते हैं हम अगले ब्रांड की जो कि bbk ने लॉन्च करा, वो था realme। अब realme जो था वो टारगेट किया गया था सिर्फ बजट कस्टमर्स के लिए। उसके फ्लैगशिप फोन्स आपको देखने को नहीं मिलते। इवन जो फ्लैगशिप आपको स्पेसिफिकेशन देखने को मिलती है वो भी आपको बहुत ही कम प्राइस में देखने को मिलती है। वो ज्यादातर जो फोन्स हैं वो तीस हजार या चालीस हजार के अंडर ही लॉन्च करते हैं, इससे महंगे फोन्स वो लोग लॉन्च नहीं करते। तो यहाँ पर उनका मेन मकसद था वही बजट जो सेगमेंट है उसको हिट करने का, क्योंकि अभी तक bbk electronics के पास कोई भी ऐसी मतलब ब्रांच नहीं थी जो कि इन मिड सेक्शन को हिट कर पाए। ओप्पो और वीवो के जो बिल्कुल बजट लेवल के फोन थे वो बहुत ही ज्यादा घटिया होते थे, और क्योंकि उन्होंने वहां पर मार्केटिंग में भी पैसा दिया है तो इस वजह से वो लोग उसकी स्पेसिफिकेशन को इतना ज्यादा इंप्रूव भी नहीं कर सकते थे कम प्राइस में। तो यही रीजन है realme के जन्म होने का। और realme इतना सस्ता इसलिए है क्योंकि जो भी आर एन डी ओप्पो और वीवो करते हैं वही सेम आर एन डी वो realme वाले कॉपी कर लेते हैं, मतलब वहीं से उठा लेते हैं। ऑब्वियसली मेरी चीज है, मैंने दो कंपनी खोल रखी है, अब मैंने रिसर्च करी है इस कंपनी के लिए, वही टेक्नोलॉजी मैं इस कंपनी में भी तो इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। ये तो मतलब कोई चोरी की बात नहीं हुई, ये बस टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट की बात हुई। करा गया था ओप्पो के लिए, लेकिन अब वही टेक्नोलॉजी ये भी यूज कर रहे हैं। तो ये रीजन है ना तो realme को एडवर्टाइज करना है, ना ही उन्हें कोई आर एन डी करनी है। और अगर मैं डिजाइन की बात करूं तो वो तो आपको पता ही होगा, आपने एयरपॉड्स वगैरह देखे ही होंगे realme के, बिल्कुल inspired from some other company. तो इसी वजह से realme अपने फोन्स को इतना ज्यादा सस्ता बना देता है। साथ ही साथ ये जो realme के फोन्स हैं इसके अंदर जो यूआई है, इस यूआई में ही आपको एड्स भी देखने को मिलते हैं, और यही एड्स का पैसा realme के पास जाता है, जो कि एक तरह से कम दाम में वो लोग फोन बेच रहे हैं, तो जो प्रॉफिट कमा रहे हैं वो लोग इस तरीके से भी कमा रहे हैं। और वहीं अगर मैं बात करूं xiaomi की, तो xiaomi तो ऐसा नहीं है कि वो इनोवेट नहीं करता, वो आर एन डी नहीं करता, उसका एम आई यू आई लगभग दुनिया में बहुत ज्यादा फेमस है। और उसके बाद जो उसके मीमिक्स वगैरह आते हैं तो इसका मतलब वो लोग डिजाइन में भी काम करते हैं। तो फिर एम आई इतना सस्ते में अपना फोन क्यों देता है? तो यहाँ पर वो सबसे बड़ा पैसा जो अपना बचाता है वो बचाता है एडवर्टाइजमेंट में। एम आई के एडवर्टाइजमेंट ओप्पो और वीवो के सामने ऑलमोस्ट ना के बराबर है, और इनिशियली उन लोगों ने डायरेक्ट ही ऑनलाइन मार्केट को टारगेट करा। अब ऑनलाइन मार्केट को टारगेट करने का सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि उनको अपने फोन्स को डिस्ट्रीब्यूट करने में जो पैसा लगाना है वो भी नहीं लगाना पड़ता। अब मान लो कि आपको 100 मिलियन फोन है पूरे इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट करना है लोकल स्टोर्स में, समझ रहे हो कितना ज्यादा पैसा लगेगा उसमें। वहीं पर अगर 100 मिलियन फोन्स को आपको पूरे इंडिया में अगर बेचना है तो आप दस बारह अगर पूरे कंट्री के अंदर भी दस बारह या जितने स्टेट्स हैं, उतने हर स्टेट में अपना एक वेयर हाउस भी खोल देते हो ना तो भी आप इजिली वहीं से अपने फोन को अपने कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हो। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट है, ये भी काफी बड़ा फैक्टर प्ले करता है अगर हम बात करते हैं मास प्रोडक्शन की, बड़े नंबर की अगर हम बात करें तो। और दूसरा रीजन अगर हम बात करें xiaomi की, कि ये बहुत ही ज्यादा कम प्रॉफिट पर अपने फोन्स को बेचते हैं, ऐसा उनका कहना है। अब अगर हम इसे सच मान भी ले तो फाइव परसेंट पर अगर वो लोग प्रॉफिट अपना लेते हैं केवल फाइव परसेंट, तो ये भी एक जस्टिफाई करने वाला रीजन बन जाता है कि हाँ xiaomi के फोन्स इतने ज्यादा सस्ते क्यों होते हैं, क्योंकि वो लोग प्रॉफिट मार्जिन को बहुत कम रखते हैं। साथ ही साथ एडवर्टाइजमेंट, जैसा realme में आपको देखने को मिलता है, सेम ऐसा आपको यहाँ पर क्या है, आपको जैसे आपने एक तो नंबर वन जो प्री इंस्टॉल्ड एप्स आते हैं वो आपको पैसा देते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल एम आई के फोन्स में आपको नेटफ्लिक्स देखने को मिलता है, तो अब नेटफ्लिक्स ने एम आई को पैसा दिया होगा कि आप अपने फोन में ये डाल के दो। तो जैसे कोई भी नया फोन लेता है, अब जरूरी थोड़ी उसको नेटफ्लिक्स देखना हो, लेकिन अगर एक बार को मान लो उसके फोन में इंस्टॉल्ड है तो वो एक बार को सोच सकता है कि चलो हाँ यूज करके देख लेते हैं उसमें क्या है, तो वो सोच सकता है। तो वो जो सोच पैदा करनी है ना, इस वजह से प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स वो लोग अपने फोन में डलवाते हैं और वो पैसा देते हैं वो लोग xiaomi को। साथ ही साथ जैसे ही आप xiaomi के फोन में कुछ भी मतलब डाउनलोड करते हो, उसको इंस्टॉल करते हो, तो उसके बाद वहां पर एक और स्क्रीन सामने पॉपअप होती है जिसमें आपको एक ऐड देखने को मिलता है। तो ये जो सारा पैसा है, ये पैसा आपके फोन की इनिशियल प्राइस जो है उसको काफी, अगर मैं सिर्फ बात करूं एडवर्टाइजमेंट की, तो xiaomi अपना एट परसेंट, आठ परसेंट का प्रॉफिट सिर्फ एडवर्टाइजमेंट से बनाता है। तो अब आप खुद ही सोचो कि ये कितना बड़ा फैक्टर है। तो अगर मैं आपको मोटा-मोटा बताऊं तो मार्केटिंग, एडवर्टाइजमेंट, आर एन डी और एड्स, जो इन यूआई एड्स हैं या फिर ब्लोटवेयर जिसको हम कह सकते हैं, ये चार ऐसे फैक्टर हैं जो आपके फ़ोन को सस्ता और महंगा बनाते हैं। तो बस इसी में अगर आप चाहो तो डिस्ट्रीब्यूशन को भी ऐड कर सकते हो। तो बस मुझे उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। अगर इस पूरे चीज़ में आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो नीचे कॉमेंट कर देना। हमारे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कमेंट में ही उसका रिप्लाई दे देते हैं, वरना मैं भी ट्राई करूंगा जितने भी सवालों के जवाब आपको कमेंट सेक्शन में दे सकूं, या फिर हम संडे में कुछ क्यू एंड ए में पिक कर लेंगे क्वेश्चंस को। तो बस मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम ऐसे ही ज्ञान बांटते रहते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।